हेलो जी, राधे राधे सभी को, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। यहाँ पर मैं जो व्लॉग की शुरुआत की है ना, वो मैंने शाम से की है। शाम को मैं बनाने जा रही हूँ डिनर, और डिनर में आज मैं बनाने वाली हूँ चाप की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। यहाँ पे सबसे पहले ना मैंने मस्टर्ड ऑयल में सिर्फ़ और सिर्फ प्याज फ्राई करी है। उसके बाद ना मैंने प्याज के क्यूब्स काटे थे, जैसे आपने देखे हैं। उसके बाद ना मैंने टमाटर डाल दिए, सारी चीज़ों को फ्राई कर लिया। अच्छा, जो प्याज के मैंने क्यूब्स डाले ना, वो बहुत टेस्टी लगते हैं, जस्ट लाइक कढ़ाई पनीर स्टाइल आप बोल सकते हो। अच्छा, मसाला भुनने के बाद ना मैंने इसमें चाप का मसाला डाला था और मैंने कोई मसाले नहीं डाले हैं। चाप के मसाले से ही टेस्ट आता है, नहीं तो फिर टेस्ट नहीं आता है, अलग सा लगता है, फिर लगता है जैसे नॉर्मल सी सब्ज़ी आपने बनाई है। तो चाप की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी थी, बहुत ही ज़्यादा यम्मी बनी थी।
ना धन।
धनिया डालकर मैंने ना सब्ज़ी को कंप्लीट कर दिया है। सब्ज़ी वाकई में बहुत टेस्टी बनी थी। अच्छा, इसके बाद ना थोड़े से बर्तन रखे हुए थे तो हाथ के हाथ मैंने धो दिए हैं। फिर क्या होता है ना, थोड़े ज़्यादा बर्तन हो जाते हैं, फिर मेरे को ना वैसी सर्दियों में बड़ी दिक्कत होती है और फिर मांजने का बिल्कुल भी मन नहीं करता है। अच्छा, क्या है ना कि मैं कल गई थी मॉल, तो ये मॉल के अगले दिन का वीडियो है, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो आपने मेरा शॉर्ट्स ब्लॉग में देखा होगा। अच्छा, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आप लोगों को मेरे शॉर्ट्स ब्लॉग कैसे लगते हैं। और दो तीन दिन से मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी क्योंकि आप लोग ना मेरे व्लॉग बहुत कम देखते हो, पता नहीं कोई क्या प्रॉब्लम है। और मुझसे भी बेकार व्लॉग बनाते हैं, मतलब मेरे इतने अच्छे व्लॉग होते हैं उनके अकॉर्डिंग। मैं यहाँ पे किसी का नाम नहीं लूँगी, किसी को आ, मतलब डीमोटिवेट नहीं कर रही हूँ मैं, मतलब किसी की बुराई भी नहीं कर रही हूँ। मतलब कुछ लोग तो इतने बुरे व्लॉग बनाते हैं, उसके बावजूद उनके मतलब हज़ारों में व्यूज़ होते हैं। वैसे मुझे पता है कि वो व्यू क्यों आते हैं, वो सब सिर्फ़ और सिर्फ सब्सक्राइब से आते हैं। जितने लोगों ने ज़्यादा आपके लोगों चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ होगा ना, तो उसकी वजह से वो व्यूज़ आते हैं। बट आप लोग मेरे चैनल को बिल्कुल भी सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मेरे को आप लोगों की ना सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अभी भी मेरा चैनल मोनोटाइज हुआ है और फिर भी मेरे को कोई प्रोग्रेस नहीं दिखाई देती है, इसलिए मैं ना थोड़ी सी परेशान हो गई थी। थोड़ा सोच रही थी कि चैनल पे ऐसा क्या करूँ कि आप लोगों को मेरी वीडियोस बहुत अच्छी लगे और आप लोग मेरे चैनल पे हाँ सारी वीडियोस देखें। चलिए कोई नहीं, आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आप लोग मेरे व्लॉग क्यों नहीं देखते हो, क्या प्रॉब्लम लगती है, क्यों अच्छे नहीं लगते हैं। और अगर आपको मेरे शॉर्ट्स व्लॉग अच्छे लगते हैं तो मैं शॉर्ट्स व्लॉग ही लेकर आऊँगी, लॉन्ग व्लॉग नहीं डालूँगी।
अच्छा बातों ही बातों में ना सारी ग्रॉसरीज़ जो मुझे ऊपर वाले कैबिनेट में लगानी थी ना, वो मैंने लगा दिया। अब जो नीचे वाला ड्रॉर मैंने खोला है ना, यहाँ पे जितने भी कंटेनर हैं उनमें मैं सामान को ना लगा दूँगी और जो भी सामान मेरा पुराना होगा उसको मैं पहले यूज़ करूँगी और जो अभी लाई हूँ ना मैं उसको रख दूँगी। इससे क्या होता है ना, एक तो मेरा सामान मुझे पता चल जाता है कि मेरे पास क्या क्या है, नेक्स्ट टाइम मुझे क्या लाना है और अभी भी क्या मंगाना है ये भी पता चल जाता है। और नीचे वाला जो ये ड्रॉर है ना, इसी बहाने ये भी बिल्कुल साफ़ कर दिया मैंने। वैसे ये गंदा नहीं होता है, बट एक तो छोटी छोटी सी चुइयाँ आ जाती है उनकी वजह से थोड़ा सा गंदा हो जाता है। वैसे ये ड्रॉर बिल्कुल गंदे नहीं होते। और आज ही मैंने दो चुइयाँ पकड़ी हैं और देखते हैं उसके बाद आती है या नहीं। अच्छा ये मखाने हैं ना, ये भी मैं लेके आई थी मेट्रो मॉल से, तो अभी मैंने भूनने के लिए रख दिए हैं। ये कभी कभी ना स्नैक्स में अच्छे लगते हैं बहुत ही ज़्यादा, लेकिन इन्हें भी ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, इनसे भी कोई ना कोई प्रॉब्लम हो जाती है। हाँ, कोई भी चीज़ ज़्यादा खाने से कुछ ना कुछ नुकसान ज़रूर होता है। अच्छा, नमक और चीनी भी मैंने फिल कर दी है। यहाँ पे नमकीन रखी हुई थी, ये भी मैं देख रही थी कैसी है, थोड़ी सी बची हुई थी तो मैंने खा ली है। यहाँ पे बस जो भी कंटेनर में सामान लाए थे ना हम का कार्डबोर्ड, वो मैंने रख दिए हैं बाहर की साइड और पूरे किचन में लगा दिया है झाड़ू। एंड आपके साथ देखो मैं कितनी अच्छे से व्लॉग को शेयर करती हूँ, आप लोग फिर भी मेरे को नहीं बताते हो कि कैसे लगते हैं आपको मेरे व्लॉग। ज़्यादा से ज़्यादा ना मेरे व्लॉग को अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करा कीजिए। अच्छा, इवनिंग का टाइम था तो मैंने ना किचन के सारे काम ख़त्म करके आटा वगैरह लगा दिया है, सब्जी बना दी है, किचन क्लीन कर दिया, बर्तन भी धो दिए थे। उसके बाद ना वही जो रूटीन मेरा रहता है शाम को ड्राइंग रूम को क्लीन करना। सबसे ज़्यादा जो यूज़ होता है ना हमारा ड्राइंग रूम ही होता है। जो अंदर के दो रूम है ना वो बहुत कम यूज़ होते हैं, क्योंकि वहाँ पे या तो हम सोने जाते हैं अपने बेडरूम में, नहीं तो बच्चे पढ़ने जाते हैं अपने रूम में। मैं पढ़ने नहीं देती हूँ, सिर्फ यहाँ पे टीवी है, मतलब टीवी ही देखने देती हूँ मैं। अच्छा, शाम को भी आप घर को क्लीन करो ना तो इससे भी नेगेटिविटी जाती है और आपके घर में पॉजिटिविटी आती है। शाम को ज़रूर झाड़ू लगानी चाहिए अंधेरा होने से पहले। अच्छा, आजकल अंधेरा इतनी जल्दी हो जाता है ना कि झाड़ू का पता ही नहीं चलता है, और झाड़ू लगाओ तो फिर अंधेरा हो जाता है। तो कई बार क्या करती हूँ मैं, जो कूड़ा होता है ना वो अंदर ही रख लेती हूँ, बाहर नहीं निकालती हूँ। अभी अंधेरा नहीं हुआ था तो मैंने सफाई वगैरह कर ली है पूरे रूम की। फिर से मैं किचन में चली गई हूँ क्योंकि ना अभी मेरा टाइम हो गया गर्म पानी पीने का, और मैंने सोचा यही है कि मैं एक्सरसाइज रेगुलर ही करूँगी। योगा पे भी मैं नहीं जा पा रही हूँ और बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो रही है। मेरा थोड़ा सा फ़ैट भी बढ़ता जा रहा है, बहुत ज़्यादा मोटी हो गई हूँ मैं। देखेंगे कब होती हूँ मैं पतली। और थोड़ा सा रेस्ट वगैरह किया, बच्चों को पढ़ाया, उसके बाद फिर से मैं आ गई हूँ किचन में खाना बनाने के लिए। और मखाने भी भून के रख दिए थे, थोड़े से ठंडे हो जाएँगे ना तो मैं उनको कंटेनर में फिल कर दूँगी। यहाँ पे रियांश खुश हो रहा है कि मैंने उसके लिए चाप की सब्ज़ी बनाई है, दोनों को बहुत अच्छी लगती है। अच्छा कई लोग कमेंट करते हैं कि और कंप्लेंट भी करते हैं, उनकी बच्चों से यही कंप्लेंट होती है कि हमारे बच्चे ना कुछ खाते नहीं हैं। बच्चे भी बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड चीज़ें खाते थे और बिल्कुल भी कोई भी सब्ज़ी नहीं खाते थे दोनों ही। धीरे धीरे अगर आप बच्चों को हैबिट डालोगे ना, और हैबिट कैसे होगी बच्चों को, स्कूल में आप ज़रूर बच्चों को ना अलग अलग वैरायटी दें खाने की, जो वो नहीं भी खाते ना वो भी ज़रूर दे। एक दिन नहीं खाएँगे, दो दिन नहीं खाएँगे, नेक्स्ट टाइम ज़रूर खाएँगे। तो ये ये वाली टिप अगर आपको मेरी अच्छी लगी तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना। यहाँ पे नेक्स्ट डे हो चुका है और मैंने बच्चों को रेडी कर दिया है, बच्चों का लंच वगैरह बना दिया है और यहाँ पे रियांश दूध बिस्किट खा रहा है क्योंकि उसको ना बहुत ही ज़्यादा मन कर रहा था और भूख तो लगती है बट बच्चे ना सुबह खाते नहीं हैं। मैं कई बार उनको फोर्स करती हूँ बट ज़्यादा मैं फोर्स इसलिए नहीं करती हूँ क्योंकि बच्चों को कोई दिक्कत परेशानी ना हो, उन्हें कुछ खाना होगा तो वो मुझसे मांग लेते हैं। तो यहाँ पे पीहू ने तो दूध लिया था और बच्चों रियांश ने खाया था दूध बिस्किट। इसके बाद बच्चों को रेडी होके पीहू के पापा उनको छोड़ आए थे और सीधा मैं ना आज लग चुकी हूँ एक्सरसाइज करने और घर की भी मैंने ना सारी सफाई वगैरह कर दी है। अब मेरा ना यही रूटीन सोचा है मैंने फॉलो करूँ और आप लोग मुझे सपोर्ट करना तो मैं ये वाला रूटीन ज़रूर फॉलो करूँगी। यहाँ पे ना मैंने फ़ोन टीवी में लगा रखी थी कुछ एक्सरसाइज। अच्छा ये वाली एक्सरसाइज करके ना अभी जब मैं एडिटिंग कर रही हूँ मेरी बैक में इतना पेन हो रहा था क्योंकि हम लोग कभी एक्सरसाइज करते ही नहीं है। तो ये सब एक्सरसाइज करने के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। आपका, आप पतले हो ना हो, आपका एक शरीर है ना एक लेवल में रहता है और आपके शरीर में एक स्मूथनेस आती है, फ्लेक्सिबिलिटी आती है, बहुत ही अच्छा रहता है। अच्छा गर्दन की एक्सरसाइज हमें बैठे बैठे भी आप कर सकते हो, ज़रूर करनी चाहिए। हमारे गर्दन में सर्वाइकल नहीं होता है इन सब एक्सरसाइज से और थायराइड वगैरह से भी दिक्कत नहीं होती है। योगा भी हमें ज़रूर करनी चाहिए। अच्छा सूर्य नमस्कार मैं कर रही हूँ यहाँ पे, तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल से हुआ था, मैं आपको बता नहीं सकती। ये देखो हो भी नहीं रहा था। जो ये वाला पोज होता है ना, घुटने पे आपको अपना माथा लगाना होता है, मेरा बिल्कुल भी नहीं लग रहा था। बट ये है कि कोशिश करती रहनी चाहिए यहाँ पर, बट वही है ना, होता ही नहीं है। आप लोग मुझसे कमेंट करके ज़रूर पूछना कि आज मैंने एक्सरसाइज करी है या नहीं। ये तो आज है ट्यूज सॉरी वेडनेसडे का व्लॉग है और आज ही की मॉर्निंग का। तो मॉर्निंग में मैंने एक्सरसाइज की थी और उसके बाद जब मैं शाम को एडिटिंग करूँ ना, सच में बता नहीं सकती, मेरी जो साइडें है ना आ, कमर की इतनी ज़्यादा दर्द हो रही थी ना, बहुत ज़्यादा। अच्छा जब भी आप कोई एक्सरसाइज करते हो, योगा करते हो, हमारे योगा मैं जाती थी ना, वहाँ पे ज़रूर बताते थे ये होता है शवासन। यहाँ पे क्या होता है, आपको बॉडी को ना रिलैक्स मिलता है। कम से कम आपको पाँच से दस मिनट इस तरीके से रिलैक्स ज़रूर रह लेटना चाहिए। इससे जो एक्सरसाइज करते हैं ना उनकी हमको बेनिफिट मिलता है। अच्छा, इसके बाद ना ये भी एक योगा था जो मुझे नाम तो नहीं पता है, बट ये है कि देखो कोई भी एक्सरसाइज मुझसे नहीं हो पा रही थी, बट धीरे धीरे मैंने कोशिश की है। अब से मैं अपना ध्यान भी ज़्यादा से ज़्यादा रखूँगी। सारा दिन या तो घर के काम कर लो या और बाकी के काम कर लो, लेकिन अपने लिए टाइम बिल्कुल नहीं निकल पाता है। और ये कुछ एक्सरसाइज थी जो मैंने कंप्लीट करी है। इसके बाद मैं बनाऊँगी अपने लिए ग्रीन टी, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपको। मैंने अपने लिए सोचा है, मैं आपको क्या सजेशन दूँ, मैं खुद भी नहीं कर पाती हूँ ये सब चीज़ें, बट अब से मैंने सोचा है ना कि मैं करूँगी, अपने लिए ज़रूर टाइम निकालूँगी। और यहाँ पे ग्रीन टी ली है मैंने और कुछ आंवला लिए हैं, आंवला कैंडी ली है। एक्चुअली मेरा मन तो बहुत करता है आंवला खाने का, क्योंकि मेरी आई साइट वीक है और बालों के लिए भी अच्छा होता है आंवला। तो आंवला ना खाया नहीं जाता है, इसलिए ना मैं आंवला कैंडी मंगाई है, बहुत टेस्टी है खाने में। तो इंजॉय कर रही हूँ मैं अपनी ग्रीन टी और आंवला। तो ये था मेरा आज का व्लॉग, कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। बाय बाय, मिलती हूँ कल के व्लॉग में। राधे राधे, जय माता।